हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने जा रहे हैं उत्तराखंड के मशहूर आलू के गुटके। ये बनाने में बहुत आसान होते हैं, जल्दी बनते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसे पूड़ी या पराठे के साथ आप एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मगर उससे पहले फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा आज का वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए इस रेड कलर के बटन को प्रेस करें और साथ ही में प्रेस करें इस बेल आइकन को, ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले और कोई भी वीडियो कभी मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले गैस पे रखेंगे कढ़ाई को, गैस को करेंगे ऑन और इसमें हम डालेंगे थ्री टू फोर टेबलस्पून कोई सा भी वेजिटेबल ऑयल और इस ऑयल को करेंगे हम गरम। तो तेल गरम हो चुका है, इसमें हम डालेंगे एक चुटकी हींग ताकि एक बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ सके। साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा। जीरा क्रैकल होने लगा है तो अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून सफ़ेद वाले तिल। तिल डाल के हम इसे कुछ सेकंड के लिए कुक करेंगे ताकि तिल थोड़े से पक जाएं और करारे हो जाएं। हम डालेंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ अदरक और दो से तीन रफली चॉप हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च अवॉइड भी कर सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को हम कुछ सेकंड के लिए ऑयल में अच्छी तरह से कुक करेंगे और साथ ही में अब हम डालेंगे इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और गैस को करेंगे एकदम लो पर ताकि हमारी मिर्च जल ना जाए। मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ क्योंकि इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती। साथ ही में हम डालेंगे सॉल्ट एज पर टेस्ट। तो अब सब चीज़ों को करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स और इसमें हम डालेंगे हमारे 250 ग्राम आलू जिन्हें हमने पहले से उबाल कर कट कर लिया है और इन सब चीज़ों को करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। आलू को मैं इस रेसिपी में उबाल कर कट करके इसलिए ले रही हूँ ताकि सारे मसाले अच्छी तरह से हर एक आलू पर चढ़ जाएं, क्योंकि कई बार जब हम सूखे आलू बनाते हैं तो मसाला कहीं होता है और कहीं नहीं होता, मगर इस तरह से कुक करने पे आलू के हर एक पीस पर इवनली मसाला मिलता है। आलू रेडी हो चुके हैं हमारे, तो अब गैस को करेंगे ऑफ और इसमें डालेंगे हम नींबू। मैं डाल रही हूँ आधे नींबू का रस, आप चाहें तो नींबू की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अब गैस को ऑफ करके ही हम डालेंगे नींबू का रस, क्योंकि नींबू का रस कुक करने पर कड़वा हो जाता है और इसका टेस्ट ख़राब कर देगा। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं नींबू का रस और इसे करेंगे अब अच्छी तरह से हम मिक्स, ताकि नींबू का जो रस है वो हर एक आलू पर अच्छी तरह से आ सके।
इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे फिनिश करने के लिए हम डाल रहे हैं थ्री टू फोर टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, ताकि एक फ्रेशनेस और फ्लेवर के साथ साथ इसे एक बहुत ही अच्छा सा कलर भी मिल सके। तो इसे भी कर लेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। तो हमारे आलू अब बिल्कुल रेडी हैं, तो करते हैं अब इसे गर्मा गर्म सर्व। सो फ्रेंड्स, हमारे गर्मा गर्म उत्तराखंडी आलू के गुटके बनकर बिल्कुल रेडी हैं सर्व करने के लिए। इसे आप पराठे या पूड़ी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सर्दियों में ये पालक की पूड़ी के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो अगर आप पालक की पूड़ी की रेसिपी चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक ले सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस आसान और मज़ेदार रेसिपी को, और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कि आपने जब इस रेसिपी को बनाया तो कैसा रहा आपका ये एक्सपीरियंस। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then, bye bye.